शक्तिमान को भारत का अपना सूपर हीरो कहना गलत नहीं होगा और ये सूपर हीरो एक बार फिड से स्क्रीन पर वापसी के लिए पूरी तरीके से तैयार है शक्तिमान का रोल प्ले करने वाले मुकेश खंदा ने हिंट दिया है कि उनका शोव वापसी कर रहा है जिससे सोशल मीडिया पर फैंस के बीच पुरानी यादों को लेकर खुशी की लहर दोर पड़ी है मुकेश ने इंस्टाग्राम पर एक पुरानी फोटो और एक वीडियो क्रिप शेयर की और अब उन्होंने एक फोटो के साथ जानकारी दी है कि शक्तिमान लॉट रहा है अपने इंस्टाग्राम पोस्ट में मुकेश ने फोटो को शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा It's time for him to return Our first Indian super teacher, super hero Yes, as darkness and evil prevails our children of today It's time for him to return He returns with a message, he returns with a teaching for today's generation Welcome him with both hands पुरानी यादो से भरे फैंस ने इस खबर का जश्न मनाते हुए सोशल मेडिया पर कमेंस की बाहला दी है एक फैन ने लिखा Waiting sir, most powerful first super hero, हमारे शक्तिमार तो वहीं दूसरे फैन में लिखा Watching your serials a lot in my childhood made my childhood very memorable तो वहीं एक यूजर ने लिखा आज की युद को शक्तिमान के lesson की बहुत जरूरत है आज के युवा बहुत भटक चुके हैं बताते चले कि 1997 में ये शो पहली बार टीवी में आया और 8 साल तक लगातार चलता रहा बच्चे बुढे सभी इस शो को पसंद किया करते थे बच्चों में शक्तिमान के कपड़े पहन कर खेलने कूदने की होड़ दुआ करती थी खेर मुकेश ने कुछ साल पहले शक्तिमान फिल्म की अनाउस्मेंट भी की थी सोनी पिच्चोंस ने उनका एक अनाउस्मेंट टीजर भी शेयर किया था बगर तब से अब तक सारा मामला ठंडा है ना तो फिल्म पर कोई अबजेट है ना ही स्केप प्रोडक्शन पर हलाकि बीच में ये खबर आए कि मुकेश खन्ना का कहना है कि ये बहुत बड़ी फिल्म है बड़े बजट पर बनने वाली है इसलिए टाइम लग रहा है अब देखने वाली बात ये होगी कि ये अनौस्पेंट चो मुकेश खन्ना ने की है ये शक्तिमान फिल्म के ले की है या शक्तिमान टू याने की शक्तिमान सीरियल वापस टीवी पर लटने वाला है आपको क्या लगता है हमें कॉमेंट कर जरूर बताएं फिलहाल इस वीडियो में इतना ही ऐसे ही वीडियो उसके लिए रेडियो सिटी के यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें